Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं gulab jamun. ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी बनते हैं और आप इन्हें किसी भी फेस्टिवल या ओकेजन पे बनाकर खा सकते हैं। इन्हें बनाना बहुत ही इजी होता है। मैं आपको इसे काट कर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दे। चलिए देख लेते हैं ये सॉफ्ट और स्पंजी gulab jamun कैसे बनाएं। सबसे पहले मैंने लिया है एक कप होममेड मावा। आप बाज़ार का भी मावा इसमें यूज़ कर सकते हैं। हमें इसे तीन से चार मिनट तक हाथों से अच्छे से मसलना है। जितना ज़्यादा आप इसे मसलेंगे उतना ही सॉफ्ट gulab jamun बनेगा। अब हम इसमें डालेंगे मैदा। शुरू में मैं इसमें यूज़ करूँगी दो टेबलस्पून मैदा। फिर हमें डालना है आधा teaspoon baking soda. Baking soda से ये gulab jamun बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बनेंगे। हमें इन सबको अच्छे से मिला लेना है और इसका एक डो बनाना है। जितने मैदे में आपका डो अच्छा बन जाए और गीला ना रहे उतना ही आप इसमें मैदा यूज़ करें। अब हम इसमें थोड़ा सा और मैदा यूज़ करेंगे तो मैं इसमें टू टेबलस्पून और मैदा यूज़ करूँगी, यानी कि टोटल मैंने इसमें डाला है फोर टेबलस्पून मैदा। ये हमने एक और चम्मच मैदा डाल दिया है। अब हम इसका अच्छा सा डो बना सकते हैं। हमें इसका ऐसा डो बनाना है कि इससे तेल निकलकर हमारे हाथों में चिपकने लगे। आप देख सकते हैं हमारा डो बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इनके छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे। तो मैंने थोड़ा सा डो लिया है, उसे हाथों में इस तरीके से रोल करेंगे और इस तरीके से ही हम gulab jamun को बनाएंगे। सारे बॉल्स मैं इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लूँगी। ये मैंने सारे बॉल्स बना लिए हैं। तो अब हम बना लेते हैं chashni. Chashni बनाने के लिए एक भगोने में मैंने लिया है एक cup cheeni, जिसमें हम डालेंगे दो cup paani. हम इसमें एक cup cheeni बाद में भी डालेंगे, यानी कि जितनी हमने चीनी ली थी उतना ही हमें पानी यूज़ करना है। इस चीनी को हम अच्छे से chashni बनने के लिए छोड़ देते हैं। ये चीनी मेल्ट हो चुकी है तो इसमें दूसरा कप चीनी भी डाल देंगे। इसकी हमें अच्छे से chashni बनानी है। जब तक chashni बन रही है तब तक हमें कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है तो हम इसमें gulab jamun के बॉल्स फ्राई होने के लिए डाल देंगे। हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। हमें इसे हर साइड से अच्छे से फ्राई करना है। आप इसे सावधानी से फ्राई करें वरना ये gulab jamun टूट सकते हैं। हम इन्हें फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे और हमारी chashni भी बन चुकी है तो इसमें डाल देंगे आधा टेबलस्पून elaichi का powder. इसे हमें अच्छे से मिला लेना है और गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है क्योंकि हमारी chashni बन चुकी है। अब हमारे gulab jamun के बॉल्स भी फ्राई होकर रेडी है तो हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। प्लेट में निकालने के बाद हमें इन्हें तुरंत chashni में डाल देना है, वरना ठंडे होने के बाद ये chashni अच्छे से सोख नहीं करेगी। इस chashni में हम इन सारे gulab jamun के बॉल्स को डाल देंगे। ये सारे बॉल्स मैंने इसमें डाल दिए हैं तो अब हम इसे ढककर एक से डेढ़ घंटे तक chashni अब्जॉर्ब करने के लिए छोड़ देंगे। एक घंटे बाद मैंने इसका ढक्कन हटाया है और gulab jamun ने chashni अब्जॉर्ब कर ली है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे gulab jamun बने हैं। आप देख सकते हैं हमारे gulab jamun फूलकर कितने बड़े हो चुके हैं और हम इन्हें सर्विंग के लिए निकाल लेंगे। हमारे gulab jamun बनकर रेडी हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मुझे कमेंट कर कर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। bell icon पे भी क्लिक करें जिससे आपको मेरे वीडियो की सारी नोटिफिकेशंस मिल जाएंगी। अगली बार मैं एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी, तब तक के लिए बाय एंड thank you.